नमस्कार आप देखरें न्यूजवल इंडिया और आपके साथ मेहू का जो नरायन रुख करेंगे खबरों का दिली डिजास्टर मैनेजमेंट अथोरिटी की आज हुई बैठक में बड़े फैसल लिये गए दिली में जिम, स्कूल, कॉलेज और कोचिंग इंसिट्यूट खोलने का फैसला लिया गया है डिडिया में ने विशेशग्यों की सलहा कोरोना के लगातार घटे पॉजिविटी रेट और कोरोना के लगातार घटे केस के आधार पर ये फैसला लिया DDMA की वर्चुल मीटिंग की देख्षता उपराजुपाल अनिल बेजल ने की बैटक में सियम अर्विन केजिवाल और कई एक्सपर्ट्स मौजूद रहे आपको उता दें कि इससे पहले व्यपारी संगर्षन कर्फियों समेथ अन्य पाबंदियां हटानी और पेरिंट्स एसस्येशन भी स्कूल खोलने की मांग कर चुके हैं तो अब धीरे धीरे करके दिल्ले की स्कूल खोले जाएंगे साथ फरवरी से नवी से बारवी तक के उसके बाद चौदा फरवरी से नर्सी से आटवी तक के स्कूल खोले जाएंगे कॉलेजिस पूरी तरह से खुल जाएंगे ऑनलाइन पढ़ाई कोलेज के बच्चों की नहीं होगी आफलाइन तरीके से उने पढ़ाया जाएगा लेकिन यहाँ पर ये भी शर्त रखी गई है कि जो भी टीचर्स बच्चों को पढ़ाएंगे स्कूल में वो फुली वैक्सिनेटिड हूँ इसके अलावा जिम और स्पार्क होने को लेकर कोरोना गाइडलाइन्स को फॉलो करना होगा अगर कोरोना गाइडलाइन्स आफॉलो नहीं करते तो फिर सक्त कारवाई की जाएगी रेस्टरांट और बार जो हैं वो अब 10 बजे की जगा 11 बजे तक खुल सकेंगे लेकिन 50% कैपसिटी के साथ कर्फ्यू का टाइम भी चेंज कर दिया गया है पहले 10 बजे से कर्फ्यू शुरू होता था अब 11 बजे से शुरू होगा यानि कि जैसे जैसे पॉजिटिविटी रेट कम हो रहा है और जैसे जैसे कोरोना के केस दिलने में कम हो रही है वैसे वैसे अपाबंदिया कम की जा रही है पॉड़ी विधानसभा के कलजी खाल ब्लॉक के टंगरोली गाउं के ग्रामिनों ने एक खुली बैठक कर आने वाले विधानसभा चुनाफ के बहिशकार के अलान कर दिया है ग्रामिन गाउं के विकास से असंतुष्ट हैं ग्रामिनों का कहना है कि देश आजादी का फिचत्तरवामरित मोस्व मना रहा है लेकिन ग्रामिनों के बार-बार साशन प्रशासन से गुहार लगाने के बावजूद भी सड़क और पानी के समस्या बरकरार है ग्रामिनों का कहना है कि ग्रामिन आदी मानव की जिन्दगी जीने को मजबूर है महिलाओं को दो किलोमीटर तक की दूरी तैकर पानी लाना पड़ता है नीता पांस साल में वोट डालने को लेकर तरह तरह के प्रलूभन और आसवाशन देते हैं लेकिन जमीन पर कारें नहीं रिखाई देते लिहाजा ग्रामिनों ने चुनाव का पूर्ण रूप से भाहिशकार करने का फैसला लिया है आज हमारी ग्रामसबा टंग्रोली में खुली बैठक रखी गई जिसमें समस्त ग्रामसबा द्वरा यह निरने लिया गया कि आगामे 2022 बिदानसवा चुनाव का पूर्ण रूप से भाहिशकार करेंगी जिसमें हमारे ग्रामसबा की मुख्य मांगे जो थी पानी से या सडक से जो कि हमने उपर परसासन तक पहुँचाई लेकिन उसका कहीं से भी हमको हल नहीं हुआ इस समस्या का इसलिए पुरी ग्रामसबा हमारी इसका पुरून रूप से बैशकर करती है ऐसा है कि देश को आजाद हुए तियतर साल होगे कि देश आजादी का अमरेट महुत सब्बना रहा है कि वेतर हुए लेकिन हमारे गाओं में अभी तक आदि मानव के जिसी जिन्दगी जी जारी ही है गर्मियों तो हालत यह हो जाती है कि दिग्गी बें ताले लग जाते हैं और परतेक परिवार को एक एक या दो दो वतन पाने बिलते हैं तो पाने की बहुत बड़ी समस्या है कई जन परदिनेंगे से पहले में बात्चीत हमारी हुई लेकिन कोई इस समस्या का हल नहीं निकल पाया और इलक्षन के टाइम पर सब आसा सुन देखकर चले जाते हैं घुच्रा अमारा सड़क की समस्या है सड़क के अलग जो है वो बहुत बुरी है और हमारा देखके वाली सड़क से जो लिंक करवाने का था वो भी आधर में लग्का हुआ है तो इसलिए इस बार समस्त ग्राम वश्यों ने यंदिवरें लिया है कि विदान सबा के चुनाओं का पूर्ण रूप से बहिसकार किया आज हमारी ग्राम सबा दौरब आगा में चुनाओं 2022 विदान सबा चुनाओं का पूर्ण रूप से बिरोध के अगया है क्योंकि काफी समय से हमारी ग्राम में एक समस्या चली आ रही थी पानी की समस्या और एक सड़क की समस्या जो कि हमारे दौरब कि कितने वी ग्यापन यह कितने भी अंदुलन किये गए उसके द्वारा भी अभी तक उसका हल नहीं हो पाए जिसकारण हमने और हमारी ग्राम सभा ने यह फैसर लिया कि समय आगा इन्वी चुनाव में हम मद्दान देने नहीं जाएंगे उत्राखन में विधानसभा चुनाव का महौल है ऐसे में चोर भी सक्रिये हैं मंगलोर के गुरुकुल नारसान में चोरों ने एक बैंक की दिवार तोड़ कर चोरी की घटना को अंजाम देने की कोशिश की अलाम बज़ने पर चोर फरार हो गए बैंक मेनेजर की शिकायत पर पुलिस ने जाच शुरू कर दी है इन वी जो मैनेजर है उनके दोरह सुचा दिए गई कि अग्याद वेक्तिन दोरह उनके बैंक में घुसकार एटीम को काटकर पैसे ले जाने का प्रयास किया गया है इसमें एटीम चंतिकरस्ट हुआ है उसमें कोई वो कैश वगरा नहीं ले जा पाए समन्दम अभ्योब प पीछे काफी जो है एकांत स्थान है तो समय में बैंक अधिकारियों से भी वाता की गई है साथी साथ इस घटना में जो समलित हैं उनको चीह से पागाने की लिए टीम मना दें गहीं है उसके प्रयास है काशिपुर में कॉंग्रिस प्रत्याशे की लोग प्रिता में लगातार इज़ाफा देखने को मिल रहा है जिसके चलते लोग कॉंग्रिस पार्टी के सिदस्ता लेकर पार्टी के प्रचार में उतर रहे हैं आजए माद्मी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के लगभग दो दर्जन लोगों ने किंगर्ज पार्टी के दुबारा सिदस्ता ली इस मौके पर पार्टी के महानगर अध्यक श्रनदीप सह civगल ने कहा है कि हमारे दो दर्जन साथियों ने जो बीते दिनों आ पर बस्पा में चले गए थे वो अब घर बापसी कर चुके हैं मुझे रखता है घर बापसी तो करी उन सभी का स्वागत है लेकिन बहुत खुशी इस बात की है कि जिस प्रकार से भारती जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी एक हमारे बहुत अच्छे समाच को और लोगों के वोटों का जो धुरुवी करन कर रही थी वो बहुत जल्द भाईयों को इस बात का एसास हुआ कि कहीना कहीं हम एक गलत प्लेटफॉर्म पर हैं हम लोग जो है एक ऐसे व्यक्ति और ऐसी पार्टी को आगे बढ़ा रहे हैं जिसका कोई भविश्य नहीं है कॉंग्रेस पार्टी एक राष्ट्य पार्टी है आप लोगों के कॉंग्रे प्लेटर सिंग रावत ने आधुनिक करणों से लेस ग्यारा वहनों को सुरक्षा की रिस्टे से हरी जण्री दिखा का रवाना किया एससपी हरद्वार डॉक्टर योगेंदर सिंग रावत ने जवान कायर देते वे बताया कि बदले परिवेश में आधुनिक उपकरणों क जरुद भी हर जगा पढ़ने लगी है उसी कड़ी में 11 स्कॉर्पियो जिनमें 7 पेट्रोल यूनिट, 3 हाइवी यूनिट और 1 ट्राफिक कंट्रोल यूनिट के लिए वाहन रवाना किये गए हैं पहाडों में हो रही बर्फबारी अब लोगों के लिए आफ़त बन गई है जहाँ बारी शव बर्फबारी ने चनाप प्रचार में ब्रेक लगा दिया तो वहीं पॉड़ी के ठैली सेड़ ब्लॉक के उफिल खाल साली गाउं में भारी बर्फबारी के बच्छों से ग्राम पुलिस के जवान वहाँ पहुचे और बुज़र्ग व्यक्ति को भारी बर्फबारी के बेस रखशित स्थान तक पहुचाया अब पुलिस का ये जज़बा सोशल मीडिया पर खूब बहवाई बटो रहा है और जैसे ही सुबह मंतरी जी को पता चला मंतरी जी ने अपने गनर बिनोध बिष्ट जी को तुरंट वहाँ पे भेजा और हमारे साज बुज़र्ग रावत जी रिक्साल के थे उनको लेकर को स्प्रक्षित इस्तान पर उप्रेखाल लेकर पहुचे रहिवार से उरही लगातार बारिश और बर्फबारी के करण पौडी के पहाड़ी शेत्रों में बहुत से ग्रामेड मार्ग बंद हो गए हैं जिनको खुलवानी के लिए ज़िलादिकारी के तरफ से अत्काल आदिच जारी कर दिये गहें बीरो खाल आदी मुखे बाजार से जोड़ने वारी मार्गों का समपर्क मुखे मार से तूड़ गया है उल्हों ने बताये कि जादा बारिश और बर्फबारी के कारण ये मार्ग बादित हो गई हैं जिनको खुलवाने के लिए लगातार जिसे भी मशीरों का सहारा लिया जा रहा है अजा के लिए कि अगर्वाने जनप्त में कल और आज जो है काफिभारी मात्रा में बर्बारी हुआ है इसा जो हमारी है प्रमुक्ता से बादित हुआ है रिपाजी सेन की दूर्ज रोड है बीनों नेशनल हाइवे वह बादित हुआ है सराइखक मर्चुला रोड है और झाली तो वहां पर लगातार रूड़ बात्थ होने की समझ्या को सामना करना पड़ रहा है जनता को वहां पर दो मशीनी लगातार कारे कर रही है अगले आदे घंटे के अंदर वह खुलने की सम्भावना है अन्य सभी शेत्रों में हलकी से मध्यम बारिश हो रही है और प्याग आपकारी विभाग ने शराब का एक बहुत बड़ा जखीरा बरामत किया इस शराब को ग्रामिल शेत्र में पहुंचाए जा रहा था जो आँस सुभा चार बजे चेकिंग के दौरान पुलिस ने एक ओमनी बैंस से 17 पेटी अवेद शराब के साथ एक आरूपी को बताया जा रहा है कि शुराब किसी रास्ट्रे पार्टी की थी जो चुनाप के लिए इस्तमार में लाई जानी थी वहीं आपकारी निरिक्षा कारेल राणा ने बताया कि चेकिंग के दौरान 17 पेटी शुराब की बरामगी की गई है जिने अपने कव्जे में लेख खराग सुबो चार मजे से रोड़ चेकिंग के जाए थी रोड़ चेकिंग के दोरान एक गाड़ी महान आती भी दिखाए थी उस संदे होने पोसे रोका गया रोकने पे जब तलासी ली गई तो तलासी के दोरान उसमें से 17 पेटी अंग्रे जी सराबरामग भूई असद देन ओवसे के काफिले पर हमला करने वाले आरोपियों के सपोर्ट में अब हिंदू सेना के राजट्री अधियक्ष विश्नु गुपता ने ट्वीट कर कहा कि दोनु आरोपियों जिसमें सचेन और शुबम शामिल है उनको कानूनी मदद दी जाएगी गुपता ने इस हमले को चेताबनी बताया है हिंदू सेना के राजट्री अधियक्ष विश्नु गुपता ने लिखा और वैसे कि गाली पर हमला कर चेताबनी देने वाले हिंदू बादी सचन और शुबम को हिंदू सेना कानूनी साहता देगी और सम्मानित करेगी यह हमला नहीं आप से पहले सियाम चरण जीत सिंग चन्नी के भतीजे भुपेंदर सिंग हनी को प्रवर्तन इदिशालिया ने गिरफतार कर लिया अब वैद बालूखरन केस जुड़ी मनी लॉंडरिंग के मामले में गिरफतारी की गई है गिरफतारी देर रात की गई और उनसे करीब 8 घंटे पूश्ताज पी की गई जाल अंदर से गिरफतारी हुई है चन्नी के भतीजे भुपेंदर सिंग हनी के घर पर करीब दो हफते पहरे एडिन ने छापे मारी भी की थी हनी के दो सायोगी के ठिकानों पर भी चापे पड़े थे तीनों के घर से बरामत कैश के बारे में एडिप पूश्ताज करना चाहती है बतादे की चापे मारी में हनी के घर से करीब 7.9 करोल रुपे कैश मिला था वही हनी के सही होगी संदीब कुमार के ठिकाने से 2 कुरोर रुपे मिले थे वुपिंदर सिंग हनी और उनके सही होगियों पर आरोप है कि फर्जी कंपनिया बनाकर मनी लॉंडरिंग की गई और उन पर बालू के अवैद खरण में भी शामिल होनी का आरोप है एडी ने खुरासा किया था कि वुपिंदर सिंग हनी कुरदीब सिंग और संदीब कुमार प्रोवाइडर्स ओवर्सी सर्विसेज प्राइवर्ट लिमिटेट के निदेशक थे इस कंपनी को साल 2018 में बनाय गया था ये काम कुद्द दीब सिंग के खिलाब अवैद खरण मामले में फ़यार दर्ज होने के च्छे महीने बाद किया गया था ये शिकेश विधानसभा सीट पर कॉंग्रेस पत्याशी की जीस सुनिश्चित करने के लिए लगातार कॉंग्रेस प्यास कर रही है कॉंग्रेस ने नगर निगम के चार निदलिय पार्शदों और दो वीजोपे के पूर्व सभासदों को कॉंग्रेस की सिद्रस्ता दिलवाई है पार्शदों और सभासदों के कॉंग्रेस में आने से कॉंग्रेस की मजबूती तैह है वहीं पार्शदों का दावा है कि वो जी जान से मेहनद कर कॉंग्रिस प्रत्याशी को जी दिलाने के लिए काम करेंगे बतादे कि कॉंग्रिस भुवन में पार्शदों और पूर्वी सभासद को कॉंग्रिस की सिद्धा दिलाने के लिए कारक्रम का आईजिन किया गया जिसमें कॉंग्रिस के वरिश ने ताश शुर्विस सिंग सजवान और खुद कॉंग्रिस प्रत्याशी जेंदर रमोला पहुंचे कांग्रेस की तिरता दिलाने के बाद मौके पर समर्दकों ने जोर शोर से कांग्रेस जिलनाबाद के नारे रगाए विकास ठप पड़ा था जो 2007 में चड़ते वे विकास को जुरूर इनने रोकने का काम किया था पईये को रुपने काम अब रिसी केस की जनता ने मन बनाकर इस बार विकास को बढ़ावा देने के लिए कांग्रेस की ओर आकरसित होने का काम किया आज हमारे साथ पारसाद पूर लोग कांग्रेस की और आकरसित हो रहे हैं और जल्दी आएक को दिखाते रहेंगे डे बाइडे कौन-कौन लोग जॉइन होगा दीरे-दीरे करके भाजपा के रिती नीटी से तंग आकर लोग और रिसी के बुद्धी जी वीवर के लोग कंग्रेस की सदस्यागान कर रहे ह बिल्कुल है जब देखिए जब परिवार बढ़ता है तो उम्मीदें भी बढ़ती है और जिम्मेदारियां भी बढ़ती है पूरे रिशी के शेत्र में दो वर्स से पहले जनता ने मन बना लिया था अब की बार हम फ्रेंचंजी से विदाय लेंगे या उनको विदाय करेंगे हैं और उनके विकल्प के रूप में जो भी दिखेगा उनको सुविशाज़वान दिख रहे थे अब उनको कांग्रिस के प्रत्यासी जैनेर रमुला दिख रहे हैं और निश्चित लोग से कांग्रेस की विजय होगी यह मैं कह सकता हूं एक-एक कार्यकरता जो मेरे साथ बरसों बरसों से जोड़ा था वो आज कांग्रेस के प्रतियासी के साथ क्योंकि तब भी वो कांग्रेस के प्रतियासी के साथ थे और आज वो कांग्रेस के प्रतियासी क देंगे और निशन्दे हमारी वीजाय होगी और हम वीजाय पता का फैराएंगे एक किर्तमान इस्तापित करेंगे विधान सभा चुनाव 2022 को लेकर पुलिस प्रशासन पूरी तरह से सतर्क है इसी कड़ी में चमोली के बदिनाद विधान सभा के थाना पोखरी पुलिस ने सतर्ता और तचपर्ता दिखाते हुए थाना ध्यक्ष, ध्वज, वीर, सिंग, पमार के नेतित में पोखरी के दो अलग-लग राजस्वत शेत्रों के रहने वाली दो लोगों को गुंडा एक्ट के तहित जिला बदर की कारवाई की और चमोली रोधप्रिया के सीमा पर सक्त हिदायतों के साथ छोड़ दिया गया इस अगर नया पंजाब बनाना है तो ये मुख्य मंतरी के हाथ में हैं इस बार समर्थकों को मुख्य मंतरी चुनना है श्रीश पर बैठे लोग एक कमजोर मुख्य मंतरी चाहते हैं जो उनके इशारों पर काम कर सके सिद्धू ने समर्थकों से पूछा कि क्या आप ऐसा सी सिद्धू का ये पार्टे आलाकमान पर हमला है वो अपने बیयान और समर्दकों के जरीए two दिवाब नाते दिख रही हैं और राज्य में सीयम फेस के एलान से पहले ही अपने तेवर दिखा रही हैं यह पहला मौका नहीं है जब सिध्धु ने अपना तेवर दिखाया है और कमान पर दवाब बनाने की कोशिश की है से पहले सिद्धु ने ऐसी राज़ुनिते करके कैप्टन अमरिंदर सिंग को सीमपस से हटवा दिया था फिर वो पंजाब कॉंग्रिस के अध्यक्षपी बने थे इसके बाद नई सरकार में कई नियुक्यों में भी सिद्धु का हस्त दक्षेप माना जाता रहा है कि अधर दोन इकों का रखेनिया पाई कि जहते नहीं पजाब सजना है मुख मंत्रियां देहाथ सुनता है कि यहां मुख मंत्री ओह यां पहला सूपा हो जो आज दो मुख मंत्रिया ने बेड़ी बाती पचीती साला में बिजा दी कि अधर की मुख मंत्री तुछी चुड़ना भाई यह था इक मानदार उत्ते भादों में दिमानदार इठले तक जाए ते जह उत्ते चोर बहाता देगा अधर लीवान पूने मच्छी मार्कट मच्छी मार्कट उने दुनिया दी सब्सक्तों बड़ी एकॉनमी बनाती सिं कि इन दिनों लोगों में पुष्पा अधरा इस फिल्म का काफी क्रेज देखने को मिल रहा है इसी कड़ी में एक IPS अधिकारे का ट्वीट सोशल मीडिया पर खूब आरल हो रहा है लाल चंदन तसकरी के पकड़े जाने के बाद IPS ने अपने ट्वीट में लिखा कि रियल लाइफ में पुष्पा जुकेगा भी और धरा भी जाएगा यूजर्स ने इस ट्वीट पर रियक्ट किया है अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि रियल लाइफ में पुष्पा जुकेगा भी और धरा भी जाएगा अपने ट्रुक में लाल चंदन तो रखा ही था इसके अलावा कई फल के डिबबे भी उपर रख दिये थे ट्रक के उपर एक कोरोना अवश्चक उत्वादों का स्टीकर भी लगा दिया गया यानि पुलिस की आखों में धूल जोकने की पूरी तैयारी कर ली थी लेकिन पुलिस को पहले ही इंपुट मिल गया था ऐसे में नाका बंदी कर ट्रक को जब कर लिया गया और एक आरूपी को गिरवतार किया गया है वही महराष्ट के पूरे में बड़ा हाथसा हो गया जिसमें पांच लोगों के बारे जाने की खबर है पूरे में येवरला के शास्ते नगर इलाके में एक निर्मान धिन बेल्डिंग गिर गई जिसमें पांच मजदूरों की दबनी समाथ हो गई और टीन खायल हो गई हैं दो की हालत कम फीर बताई जा रही है पूलिस के अनुसार निर्मान धिन इमारत गिरने की एखटना गुरवार्दी रात करीब 11 बचकर 45 पूनिट की है मौल की निर्मान कारे के स्टील वर्ट का काम जारी था तब ही अचानक लोई के सरीयकार जाल मजदूरों पर किर गया जिसमें पांच मजदूरों की मौत होने की खबर सामने आई तीन घाल बताय जा रहे हैं सभी मजदूर बिहार के रहने वाले अभी मारत की गिनने के कारणों का पता नहीं चल पाया है शत्यसगर्ड की राजधानी राइपर पहुंचे राखुल गांधी ने साइंस कॉलेज मैदान में शत्यसगर्ड साष्षन की महतवा कांशी राजीव गांधी ग्रामिड भुमिहीन कृषीब मस्दून न्या योजना और राजीव युवा मितान क्लब योजना का शिवारम कि लिए नवा राइपुर में स्थापित के जाने वाले सिवा ग्राम और चत्यसगर्ड अमर जवान जोती की आधार्शिला भी रखी राहुल गांधी ने अपने संबोधन में पिया मोदी और बीज़पी पर तीखा हमला करते वे कहा कि बीज़पी अमीरी और गरीबी में बा भुपेश जी बढ़ा दीचे जिस पर मुक्य मंत्री भुपेश ने बढ़ानी की बात कही राहुल गांधी ने भुपेश सरकार के कारे को सहारते वे कहा कि चक्तरसकर का स्वाधुर्पाद विश्यों तक पहुंचाईए इसके पहले राहुल गांधी बस से स्वामी विकान निर्पोर्ट से मंत्री मंडिल के साथ चर्चा करते वे कारेक स्थंतन पहुचे थे और राहुल गांधी ने बस्तर में मा दंतेश्वरी की पूझा अर्शना कर लोगों की खुश्वाले की काम ना थी मत्रा वधान सभा से बीजोपी प्रतियार्शे रूर्जवा मंत्री श्रीकान श्र्मा का मत्रा टाउंशिप में जोरदार स्वागत किया गया इस दोरान श्रीकान श्र्मा ने कहा कि आपकी बार मत्रा वधान सभा और तर्प्रदेश को सिक्षा और रोजकार देगे साथी 84 कोस की परिक्रमा को लेकर उन्होंने कहा कि जो शर्धालू बाहर से आती हैं उनके लिए रुखने के लिए उत्तम हिवस्ता की जा रही है वो अखिलेश वादफ पर निचाना साथे वे कहा कि समादवादी पार्टी की सरकार में गुंडे माफियों कराज रहा है पर अपकी बार योगी जी की सरकार में ऐसा नहीं हुआ हमारी सरकार में सबका सम्मान सबका विकास करने का काम किया है और काम करते रहेंगे और इसे के साथ फिलाल खबरों में इतना ही आप बने रहें न्यूस वल इंडिया के साथ